ये हैं महान भगवत भक्ता संत Fatima Ji. ये हजरत मोहम्मद साहब की बेटी थी। अब हजरत मोहम्मद साहब तो लगभग चौदह सौ वर्ष पहले थे और भगवान रामानंद जी सात सौ वर्ष पहले थे। अर्थात रामानंद भगवान सात सौ वर्ष बाद आए थे, हजरत मोहम्मद साहब के सात सौ वर्ष बाद। और उस समय मोहम्मद साहब की बेटी फातिमा भगवान रामानंद का दर्शन करने के लिए काशी आई थी। वो भक्त तो थी ही, महान सिद्ध योगिनी थी। उनको अरब के बड़े अच्छे संतों ने, जिन्हें फकीर कहिए, औलिया कहिए, उन लोगों ने भेजा था। वो लोग आने की क्षमता नहीं रखते थे, तो उन्होंने Fatima Ji को कहा कि हम सब की ओर से आप जाइए, हिंदुस्तान में काशी में खुदा खुद अवतरित हुए हैं और उनका दर्शन करिए और हम लोगों को भी दर्शन मिले, इसके लिए प्रार्थना करिए। तो जब वो आई तो उनका वेश देख करके कुछ लोग पूछना चाहे कि कौन है, कहाँ से आई है, लेकिन वो तो ऐसी शक्ति उनकी थी कि उन्होंने बस उधर हाथ घुमा दिया तो बड़े बड़े महान सिद्ध संत लोगों की वाणी अवरुद्ध हो गई, अर्थात सब गूंगे जैसे हो गए। मुंह होते हुए भी कोई बोल नहीं सकता था, कान होते हुए कोई सुन नहीं सकता था। और महाराज स्वयं भगवान रामानंद जी ने पर्दा हटा करके दर्शन दिया। जब तक भगवान रामानंद के सम्मुख वो बैठी रही तब तक सभी लोग गूंगे बहरे बने रहे। जब वो गई तब सबका कान खुला, सबके वाणी खुली। उन्होंने प्रार्थना किया कि आपकी कृपा से मुझे तो आपका दर्शन मिल गया, किंतु अरब में जो संत लोग हैं वो आपका दर्शन करना चाहते हैं, आप उनके ऊपर कैसे कृपा करेंगे, कब कृपा करेंगे। भगवान रामानंद ने कहा तुम जाओ उनको बोलना कि मैं वहीं उन लोगों के सम्मुख प्रकट होकर दर्शन दूंगा। Fatima Ji प्रणाम करके चली गईं। भगवान रामानंद ने वहीं जाकर सबको दर्शन दिया। ऐसे परम कृपालु वो Fatima Ji वहाँ सब संतों को, जो मुसलमान संत थे, भगवान रामानंद का संदेश देने के बाद वापस आई और फिर हिंदुस्तान में ही रहने लगी। हिंदुस्तान में, दक्षिण भारत में जहाँ श्रीरंगम धाम है, वहीं भगवान श्रीरंगम के निकट के जंगल में, पहाड़ में एक जगह वो गुफा के अंदर छिप कर रहती थी। वो सिद्ध थी, उनको भोजन पानी की ज़रूरत नहीं थी, उनका शरीर परम दिव्य था, इसलिए बिना भोजन पानी के ही केवल वायु के आहार से वो उस गुफा में रहती थी। ऐसी महान योगिनी और परम भक्ता थी कि उनके प्रेम से भगवान खींचे आते थे। जैसे धरती में गुरुत्वाकर्षण शक्ति होती है, ऐसे उनको प्रेम में शक्ति थी। कथा बहुत बड़ी है। एक बार ऐसा हुआ कि स्वयं भगवान श्री रंगनाथ जी बहुत ही प्रेम के द्वारा खिंच गए। जो Fatima Ji इतना प्रेम से पुकारने लगी, अब आप ऐसे समझिए जैसे मीराबाई का प्रेम, गोपियों का प्रेम, इस तरह से इतने प्रेम से Fatima Ji पुकारने लगी कि जहाँ पर संतों ने भगवान रंगनाथ को मुसलमानों के आक्रमण से बचाने के लिए विराजमान किया था एक पहाड़ के ऊपर, उस सिंहासन पर से भगवान श्री रंगनाथ जी अंतर्धान हो गए। साधु लोग बड़े घबराए कि अब क्या हुआ, कहाँ चले गए, वो कोई आक्रमण तो हुआ नहीं। तो उस समय भगवान श्री रामानंद जी ने सुरसुरानंद जी को भेजा था, तो उन्होंने ही तिरुपति बालाजी से पूछा कि महाराज भगवान रंगनाथ जी कहाँ चले गए। तो ये रहस्य की बात तिरुपति बालाजी जो वेंकटेश भगवान हैं, उन्होंने बतलाया सुरसुरानंद को कि मोहम्मद साहब की बेटी फातिमा को पिछले जन्म में वो वसुंधरा गंधर्वी थी, तो उसको श्राप मिला था कि तुम अगले जन्म में मुसलमान के घर में जन्म लोगे, म्लेच्छ कुल में। किंतु उसके अंदर भक्ति इतनी है कि वो भगवान श्री रंगनाथ में ही विलीन हो जाएगी सदैव, और इस तरह से उसको मोक्ष मिलना है। उसी ने अपने प्रेम के बल से भगवान रंगनाथ को खींच लिया है। तो सुरसुरानंद जी को वेंकटेश भगवान ने एक आकर्षण मंत्र दिया और कहा, इसी आकर्षण मंत्र के द्वारा तुम रंगनाथ भगवान को आकर्षित कर लो और वो जहाँ फातिमा के पास जंगल में गुफा में है वहाँ से आकर के अपने सिंहासन पर विराजमान हो जाएंगे। और जब सुरसुरानंद जी ने आकर्षित कर लिया भगवान को, रंगनाथ जी तो आ गए, लेकिन फातिमा परम व्याकुल हो गई भगवान के जाने पर, और वो दिलदार कहाँ, दिलदार कहाँ, मुझे छोड़कर कहाँ चले गए, रोती चिल्लाती भागती हुई आई। और जब वो चढ़ने लगी ऊपर पहाड़ पर रंगनाथ से मिलने के लिए, तो बेहोश होके गिर गई।
कई लोग तो सोचने लगे कि मर गई, लेकिन भगवान राम रामानंद जी के परम प्रिय शिष्य सुरसुरानंद जी ने जल का छींटा उसके मुंह पर डाला और वो होश में आ गई। उसके बाद दौड़ी, फिर उसके शरीर में एक अद्भुत परिवर्तन होने लगा। आँखों से आँखों आंसुओं की झड़ी लग गई, सारा शरीर पसीने से लथपथ हो गया और जैसे कोई विचित्र परिवर्तन सा होने लगा और वो भाग करके भगवान रंगनाथ से लिपट गई। और महाराज क्या घटना विचित्र घटी है, जैसे चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ में विलीन हो गए थे, जैसे मीराबाई द्वारकाधीश में विलीन हो गई थी, इसी तरह से फातिमा का संपूर्ण शरीर और वस्त्र सब कुछ पूरा का पूरा भगवान श्री रंगनाथ जी के श्री विग्रह में विलीन हो गया और इस तरह से उसको अद्भुत मोक्ष प्राप्त हुआ। संतों ने भी दर्शन किया, सुरसुरानंद जी ने भी दर्शन किया और सब लोगों ने उसके प्रेम की बार बार बड़ाई की और उसको प्रणाम किया कि धन्य है, इसके प्रेम को देख करके ठाकुर जी ने अपने अंग में उसको विलीन कर लिया। ऐसी महान भक्ता Fatima Ji थी। श्री राधे राधे। भगवान रामानंद ने संत फातिमा को जो वचन दिया था उसके अनुसार अरब में नियत की गई तिथि को प्रकट होकर के सब फकीरों को दर्शन दिया। वे फकीर जो Fatima Ji को भेजे थे बहुत ऊंचे भगवत प्रेमी संत लोग थे। उनकी जात को सोच करके आप परेशान मत होइए कि उन मुल्लाओं को जाकर दर्शन दिया। सभी मुल्ला एक जैसे नहीं होते और उन दिनों ऐसा बिगड़ा हुआ युग नहीं था जैसे आतंकवादी आजकल सुनने को मिलते हैं। यद्यपि आज भी अरब में कुछ संत हैं ऐसे जो महान हैं, किंतु वे छिपे हुए हैं, वो अपनी भगवान की भक्ति करते रहते हैं। और ठाकुर जी के लिए किसी के मजहब से कोई मतलब नहीं होता और न किसी की जाति से मतलब होता है। महाराज, कर्मकांड का नियम अलग होता है और भगवत भक्ति या भगवत प्रेम कह लीजिए उसका तो नियम ही अलग होता है। अर्थात भगवान की भक्ति जिसके अंदर आ जाए, प्रभु से प्रेम जिसको हो जाए, बस भगवान उसके अन्य चीज़ को देखते ही नहीं। अभी तो मैंने ये बतलाया कि मुसलमानों के जो पैगंबर थे उनकी मोहम्मद साहब की लड़की को भगवान ने इतना चाहा कि बड़े-बड़े राजाओं को दर्शन नहीं मिलता था भगवान रामानंद का, और वो स्वयं पर्दा हटा करके दर्शन दिए, बात किए और वहाँ जाकर प्रकट होने के लिए वचन दिया और प्रकट होकर दर्शन वहाँ दिया। ऐसे ठाकुर जी के भक्त होते हैं और ऐसे प्रभु कृपाल होते हैं। जय श्री राधे राधे।